नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त हाजिर हूँ फिर एक महत पूर्ण जानकरी के साथ दोस्तों आज मैं आपको एक पावरफुल और जबरजस्त सबजी के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसका नाम है चोलाई जो सबजी बजार में आपको आसाने से मिल जाती है दोस्तों वीडियो पसंद आने पर लाइक चुरूर करें क्योंकि इससे हमारी खुशी दुगनी हो जाती है दोस्तो आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और गंटा बटन तपाए साथ में All Notification के Option पर टिक मार्क करें जिससे हमारी हर नई वीडियो आप तक पहुँच जाएगी भारत की लगबग सभी प्रांतों में ये पाई जाती है और इसकी खेती की जाती है इसकी कई प्रजातिया पाई जाती है लेकिन खाने में लाल चोलाई का उपयोग जादा किया जाता है दोस्तो चोलाई पोस्टिक गुनों से परपूर होती है और इसकी सब्जी बहुत ही अगर आप चोलाई को सिर्फ एक सबजी मानते हैं तो यह आपकी फूल है क्योंकि यह एक सबसे बड़ी अवसदी भी है इसमें अनेक ऐसे अवसदी गुन पाई जाते हैं जो सरीर में हर तत्व की कमी को पूरी करता है दोस्तो इसका सबजी और साग बना कर खाने से जबरजस्त पाईदे होते हैं इसमें विटामिन C बरपूर होता है और अनेको अवसदी गुन पाई जाते हैं चोलाई के पूरे पोधे में प्रोटीन, खनेज, विटामिन A और C प्रचूर मातरा में होते हैं यह एनेमिया को सरीर में खुन की कमी दूर करके खुन पटाता है दोस्तो चोलाई एक ऐसी सबजी है जिसमें सोना धातू पाया जाता है जो इसके अलावा और किसी भी सबजी में नहीं होता चोलाई में जहर को दूर करने का एक गजब का गुन पाया जाता है जो और सबजियों में नहीं हो इसकी पत्यों का रस और सब्जी का कुछ दिनों तक सेवन करने से सरीर का सारा जहर बाहर निकल जाता है। एक फिल्टर का काम करता है। ये बेट को पूरी तरह साप करता है और पाचन सकती बढ़ाता है। इसको खाने से कपज नहीं होता साथ ही ये आतों में चिपके हुए मल को निकाल कर बाहर ठकिल देता है। जिन लोगों को खुन की कमी हैं ऐसे लोगों को चोलाय का रोजाना से साग बनाकर खाती है तो करपपात का भैट टलता है। जिन स्त्रियों को सफेद पाने याने स्वेध प्रतर की समिश्या है। तो इससे चुटकारा पाने के लिए इस चोलाय की जड़ को पीछ लिजिए और चावलों के धोन के साथ थोड़ा सहद मिलाकर पीने से ये समिश् इसकी सबजी का रोचाना सेवन करने से स्तनपान कराने वाले महिलाओं का दूद काफी बढ़ता है। इसकी खास बात ये है कि इसका सेवन करने से कॉलिस्टोल का लेवल कम होता है। इसमें वीटामिन A और C काफी मात्रा में होता है जो आखों की दस्टी बढ़ाता है। य मिलते हैं अगली वीडियो में फिर एक नई चानकार के साथ